आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाले हैं। ये विषय इतना इम्पोर्टेंट है जितना कि भारत की स्वतंत्रता, इसलिए इसको पूरा सुनने की आवश्यकता है, इसके कानूनी पहलुओं को जानने की आवश्यकता है, इस पर जो मिसकॉन्सेप्शन है उसको क्लेरिफाई करने की आवश्यकता है। दूसरा विषय, इस समय कोरोना के समय पर जो मैंने कल का एक लेक्चर आपको दिया था, डाला था, वो कल के लेक्चर में योगी जी उस पर मुझे लगता है कि अच्छा काम कर सकते हैं और वो कर रहे हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे कि कैसे वो ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया की तरफ बढ़ रहे हैं। तीसरा जो महत्वपूर्ण विषय है वो माइनॉरिटी का है। अगर इसमें समय मिला तो माइनॉरिटी स्टेटस वर्ल्ड वाइड और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट और भारत सरकार के कृत्य, कौन माइनॉरिटी है कौन नहीं है, उस पर बाद में चर्चा करेंगे। चौथा विषय ये है कि अपने जो बहुत सारे स्टूडेंट्स ये ऐप डाउनलोड करते हैं और वो लेक्चर्स को बोरो कर लेते हैं, बोरो करने के बाद उनको कुछ महसूस होता है कि नहीं हम तो हिंदी मीडियम के थे और मुझे तो इंग्लिश वाला ले लिया, या इंग्लिश मीडियम के हैं हमने हिंदी वाले ले लिया। देखिए, इसको पहले देख लीजिए, उसमें बहुत सारे लिस्टिंग पड़ी हुई है। हिंदी इंग्लिश मिक्स वाला हिंदी के लिए है, नॉर्थ इंडियंस जो हिंदी के हैं उनके लिए, साउथ इंडिया में हिंदी जानता भले ही हो लेकिन उसको मुझे लगता है कि आंध्र प्रदेश और उसके नीचे, आंध्र तक तो हिंदी जानते हैं लोग, उसके नीचे जब हम चलना शुरू करते हैं तो वो हिंदी बोलना जानते हैं, समझना जानते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको इंग्लिश की प्योर आवश्यकता रहती है। ये एक बात और ध्यान रखनी चाहिए, इंग्लिश का लेक्चर का मतलब प्योर इंग्लिश है, उसमें हिंदी शब्द शायद ही इस्तेमाल किया हो। वो पूरा तीन घंटे का अगर लेक्चर रहता है, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे का, तो वो इंग्लिश में ही रहता है। चौथा विषय ये है कि जब आप डाउनलोड करते हैं तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि सिलेबस की एज एक साल है। एक साल जब PCS-J का सिलेबस लेते हैं, मतलब जुडिशरी का सिलेबस लेते हैं या HJS हायर Judicial services का सिलेबस लेते हैं, तो एक साल का उसका टाइम है और एक एक लेक्चर की मैक्सिमम ड्यूरेबिलिटी चार चार घंटे है। इरिस्पेक्टिव वो तीन घंटे का लेक्चर है, दो घंटे का लेक्चर है, एक घंटे का लेक्चर है, लेकिन उसकी टोटल वैलिडिटी चार घंटे की है। चार घंटे देख सकते हैं, एक बार में, दो बार में, तीन बार में, चार बार में, जैसे भी है। इन दोनों में से जो पहले आ जाए, एक साल पहले आ जाए या चार घंटे पहले हो जाए, वो ब्लॉक हो जाता है। खैर, हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं कि tamilnadu में एक कल बड़ी सूचना आई। रमज़ान का, ऐसा कहते हैं कि रमज़ान का बड़ा पवित्र महीना होता है, मदद करनी चाहिए, मस्जिदों की मदद होनी चाहिए, कोई समस्या भारत में किसी को नहीं है।
But the problem is this, हाँ मैं ये भी बता दूं कि इसमें थोड़ा इंग्लिश का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे क्योंकि tamilnadu का ये प्रकरण है और tamilnadu में हिंदी समझने वाले थोड़े कम लोग हैं, वो इंग्लिश आसानी से समझते हैं। That is why we will talk in English also in this in in this lecture. What happens actually, yesterday uh, information came from the tamilnadu through a magazine that is an Voice of India organizer, Bharat की आवाज़ ऑर्गेनाइजर, जिसको हिंदी उसका वर्जन पांचजन्य के नाम से निकलता है, उसमें जजिया टैक्स इन जम्मू इन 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 tamilnadu की चर्चा हुई। So what is jizya and what happened actually? tamilnadu में एक कानून 1959 में बना, Religious and Charitable Endowment Act, Hindu Religious and Charitable Endowment Act. अब 1959 में वो बना, लेकिन उसमें जो प्रावधान दिए गए वो ये कहा गया पूरे एक्ट में, हम उस एक्ट के कुछ सेक्शंस आपको कोड अगर कर दें तो अच्छा होगा। सेक्शन 5 उसका अगर वो एक्ट उठाकर देखेंगे, मैं डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा, सेक्शन 5 उसका देखेंगे, या सेक्शन 92 जो उसका बहुत इंपॉर्टेंट है, सेक्शन 92 देखेंगे, सेक्शन 103 उसका देखेंगे, तो ये बड़े गड़बड़ है। <coughs> कैसे गड़बड़ है वो? ये एक्ट ये कह रहा है, और कहना भी चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है, और कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिड इस तरह से है कि जो भारतवर्ष में मंदिर हैं, हम सब जानते हैं मंदिरों का मिसमैनेजमेंट खूब चलता है भारत में, और वो मिसमैनेजमेंट इस लेवल का होता है कि हम मंदिरों में जाते हैं तो हमको अव्यवस्था देखकर बड़ा कष्ट होता है। तो ये व्यवस्था Article 25 में की गई कॉन्स्टिट्यूशन में कि भाई ये जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, इन रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस में हम व्यवस्थाएं सही करेंगे, पर हिंदुओं के लिए या जो इंस्टीट्यूशन है उसके लिए हम सही करेंगे। व्यवस्था सही करने के नाम पर बहुत सारे स्टेटों ने अपने यहाँ कानून पास किए। किसी ने ट्रस्ट एक्ट में रखा, किसी ने रिलीजियस एंडोमेंट बनाकर रखा, किसी ने religious endowment and charitable trust act बनाकर रखा, किसी ने एक्ट बनाकर रखा, किसी ने बोर्ड एक्ट बनाकर रखा। अलग अलग राज्यों ने उसके अलग अलग नाम दिए, कोई समस्या नहीं थी। और उसमें मोस्टली ने ये कहा कि भाई जो मिसमैनेजमेंट है मंदिरों का, वहां एक ट्रस्ट बनाएंगे और ट्रस्ट उसको चलाएगी, ट्रस्ट का ऑडिट सरकार करेगी, यानी कि सरकार के कानून के अनुसार ही ये ट्रस्ट चलाए जाएंगे, इन ट्रस्टों में काम होगा, इसमें भी कोई समस्या नहीं। अच्छा ही है कि ट्रस्ट बनाया जाए, पब्लिक सेफ्टी के लिए काम किया जाए, morality के लिए काम किया जाए, देश में हेल्थ डेवलपमेंट के लिए काम किया जाए। tamilnadu ने अभी जो एक दो दिन पहले ऑर्डर किया कोविड नाइनटीन के समय पर, उन्होंने ये कहा कि now Every 47 temples, the great temples of the 47 great temples of Tamil Nadu have to pay 10 crore rupees to the government as a uh, social responsibility towards the COVID. कुछ को उन्होंने कहा कि आप 35 लाख रुपए दीजिए, कुछ से कहा 15 से 35 लाख रुपए दीजिए। ऐसे 36,000 छोटे बड़े टेम्पल हैं tamilnadu में। तो मोस्टली जिनके पास धन है उसको कहा गया कि आप कोविड नाइन्टीन में उसको दीजिए। इसमें भी मुझे लगता है कि कोई बहुत बड़ी बुराई नहीं है, लेकिन बुराई इसमें है कि रमजान के महीने में ये जो रिलीजियस एंडोमेंट एक्ट से पैसा लिया गया, केवल हिंदू टेम्पलों से जो पैसा लिया गया, ये पैसा रमजान के समय पर मस्जिदों को वापस किया गया for the sake of poor peoples in the मस्जिद। तो ऐसी 3000 मस्जिदें कवर की गई जिनमें बहुत बड़े संग, बहुत बड़े उसमें, अ, चावल दिया गया, धन दिया गया और रमजान के महीने में खाने पीने की व्यवस्था की गई। ये कैसा कानून है, ये कैसा संविधान है, संविधान में कैसे प्रावधान है, इस पर हम लोग ग्रेट डिस्कशन करेंगे। पीछे एक बहुत तेजी से वायरल आर्टिकल 30 कैपिटल ए हुआ। हालांकि मुझे उस 30 कैपिटल ए की जानकारी नहीं है क्योंकि संविधान में हमने खोजने की कोशिश की तो हमको आर्टिकल 30 कैपिटल ए नहीं मिला। हो भी सकता है कि वो हो, क्योंकि जब हम आर्टिकल 35 कैपिटल ए जम्मू कश्मीर को लेकर आए थे, एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से पास हुआ था, वो भी संविधान में नहीं लिखा था। और वो नेहरू जी ने 1954 में एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से पास किया था जिसने पूरे जम्मू कश्मीर का बंटाधार करके रखा था, पूरे सिस्टम को तहस नहस कर दिया था आर्टिकल 35 कैपिटल ए ने। हमको वो आज से 12 साल पहले मिला, हमने ऐसी ही कुछ लेक्चर्स दिए, फिर हमने उस पर आंदोलन शुरू किया, देश भर में उस पर अवेयरनेस किया, सुप्रीम कोर्ट में पिटीशनें डलवाई, बहुत काम किया और फाइनली 5 अगस्त सन 2019 को केंद्र सरकार ने उसको एब्रोगेट कर दिया। तो हो सकता है कि आर्टिकल 30 कैपिटल ऐसे ही किसी प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से उस समय सरकारों ने पास करके बना दिया गया हो, लेकिन इससे रिलेटेड अपने 2-3 आर्टिकल हैं जिन आर्टिकल्स को हम यहां कंसीडर करना चाहते हैं। क्यों ऐसा है? क्योंकि कोई भी कानून जो भारत में बनेगा वो कानून कॉन्स्टिट्यूशन से परे नहीं हो सकता, इसलिए हम हर एक एक्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी देखते हैं। ऐसा कोई भी कानून नहीं हो सकता जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए फंडामेंटल राइट्स के विरोध में हो या उनका वायलेशन कर रहा हो। अगर कर रहा होगा तो जिस दिन वो बना उस दिन से शून्य है, और अगर पहले से बना रखा था तो वो कॉन्स्टिट्यूशन पास होने की तिथि से शून्य है, ऐसा आर्टिकल 13 कहता है।
I am not giving you so legal things. Why? Because all of you are not an advocate. That is why we, I am not giving you the so legal, uh, intelligence, but I am considering the main provisions of the Constitution. So Article 13 is saying like this, that any act that is against the fundamental rights will be void from the day of passing of this Constitution, and if it passed after passing of this Constitution, then that will be void ab initio. No problem. Now the Tamil Nadu Act passed in 1959. So it come in the category 2 of the Constitution that whenever it will be passed, it will be void ab initio. What happened actually in this case? Tamil Nadu जो religious and charitable endowment act बनाया उन्होंने, हिंदू, मैं बार बार भूल जाता हूँ, Hindu religious and charitable act, ऐसा कोई Muslim religious and charitable act नहीं है, ऐसा कोई सेकुलर एक्ट नहीं है, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन में सेकुलरिज्म की बात कही गई है, प्रीएम्बल में सेकुलरिज्म की बात कही गई है, तो हिंदू टेम्पल्स के ऊपर रेगुलेशन का ये कानून बना, तो ये सेकुलरिज्म के बेसिक स्ट्रक्चर के ही खिलाफ चला जाता है कि आप हिंदू मंदिर रेगुलेट करेंगे लेकिन आप चर्च रेगुलेट नहीं करेंगे, आप हिंदू मंदिर रेगुलेट करेंगे लेकिन आप मस्जिदें रेगुलेट नहीं करेंगे, मदरसे रेगुलेट नहीं करेंगे। So what type of law this is? It is basically against the secular structure of the constitution and it is against the secularism of the constitution, one thing. लेकिन आपने पास कर लिया Hindu religious and endowment act, उसके सेक्शन 92 में कहा, मैं सेक्शन 92 की पृष्ठभूमि पहले बता दूं कि जो अपनी ट्रस्टें होती हैं ना, उन ट्रस्टों में एक प्रावधान ट्रस्ट एक्ट में है कि in case of any public trust there is any problem and we want to resolve it, then the parties has to approach to the court, and after giving the notice to the court and, and arguing to the court, if the court is satisfied, then you may change the things in the trust. Otherwise जो ट्रस्ट बनी थी, जो ट्रस्टियों ने बनाई थी, वो ट्रस्ट आपको माननी पड़ेगी और उसी से आपको रेगुलेट करना पड़ेगा। ट्रस्टीज उससे बाध्य होते हैं। अगर उनको लगता है कि नहीं, इस ट्रस्ट में मैंने तो पानी पिलाने के लिए ट्रस्ट बनाई गई, लेकिन अब हमको खाना भी खिलाना चाहिए, तो आप खिला सकते हैं, but you have to get an approval from the court. If you want to initiate some other things, those are not mentioned in the Trust Act, then you must have to approach to the court and court will give you the powers and court will verify your uh, bona fide needs, and then will they will uh, give you the permission. Sometimes they may appoint that uh, they, they may appoint the trustees also, they can change the trustees also, they can change the object of the trust also, they can change the implementation and implications on the basis of implications of the trust also. Sometimes they can appoint the receiver also. ये सारी पावर कोर्ट के पास है, लेकिन कोर्ट इस पर डिसीजन लेने से पहले एक बड़ा आर्गुमेंट होता है, कानूनों का हवाला दिया जाता है, परिस्थितियों को देखा जाता है, उसके बाद कोर्ट को लगता है then they give the permission. लेकिन इस एक्ट के सेक्शन 92 में कहा कि इस एक्ट के किसी भी प्रावधान को कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता।
मीन जो ट्रस्ट एक्ट में कोर्ट में अप्रोच करने की बात है, इस एक्ट के तहत, ट्रस्ट एक्ट के तहत आप कोर्ट में अप्रोच नहीं कर सकते। ये ऐसा एंडोमेंट एक्ट बनाया गया, यानी कि सरकार का जो बोर्ड कमिश्नर है, जो Hindu religious and charitable endowment act का ट्रस्ट कमिश्नर है, जो ये सब कुछ मैनेज करेगा, जो इसको लुक आफ्टर करेगा, उसके डिसीजन को कोर्ट में नहीं लिया जा सकता। और सेक्शन 93 ये कहता है कि इस कोर्ट के कोर्ट की जितनी पावर्स हैं वो हम ये religious and charitable charitable commissioner को देते हैं, बोर्ड को देते हैं। यानी कि बोर्ड अब कोर्ट हो जाएगा, और बोर्ड कोर्ट होगा तो आप समझ सकते हैं कि कैसा कोर्ट होगा। बोर्ड बोर्ड ऐसा कोर्ट होगा कि सरकार की बात सरकार जैसा कहेगी वैसा मानेंगे। अब सरकार ने ये ऑर्डर तो कर दिया कि भाई और करोड़ों रुपया कोविड 19 के नाम से, और कोविड 19 के नाम से ही मस्जिदों में इसको दान भी कर दिया। अब वो कहें भले ही कि हमने ये पैसा तो सीएम रिलीफ फंड में इस तरह से लिया था या चैरिटेबल एक्ट के तहत हमने ऐसे लिया था, हम मस्जिदों को पैसा दूसरे तरह से दे रहे हैं, तो क्या गरीब मंदिरों को पैसा देने का प्रावधान आपने बनाया है? अब मंदिरों की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, नो डाउट। हाँ, हम चर्चा कर रहे थे कि ARTICLE 25 की, 25 और 30, तो सेक्शन 92 इन्होंने चेंज किया, चलो पावर आपने बोर्ड को दे दी, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन का ARTICLE 25 जो freedom ऑफ religion हमको देता है, ARTICLE 25 sub article 2 के क्लॉज ए, मैं फिर से कहता हूं, ARTICLE 25 का सब आर्टिकल 2 का क्लॉज ए ये कहता है, और यही बेस है सरकारों के पीछे जो बेस है वो दो आर्टिकल्स हैं, ARTICLE 25 sub article 2 clause A और ARTICLE 31 कैपिटल ए। ये शायद मुझे लगता है, जैसे मैंने कहा कि हो सकता है ARTICLE 30 कैपिटल ए हो भी, और ये भी हो सकता है कि ARTICLE 31 कैपिटल ए को ही कोई भूलवश 30 कैपिटल ए कह गया हो। तो ARTICLE 31 कैपिटल ए, ये दो आर्टिकल्स हैं जिसमें सरकार को कुछ पावर्स हैं। ARTICLE 25 sub article 2 clause A ये कहता है कि जो फाइनेंशियल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जो मंदिरों पर इस तरह की, सॉरी रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस पर जो social economic and financial laws regulate करने के बनाए गए हैं, वो ARTICLE 13 में कुछ भी होते हुए भी, इस एक्ट में कुछ भी होते हुए भी ARTICLE 13 का प्रभाव उस पर नहीं पड़ेगा और वो एक्ट लागू रहेंगे। इसलिए मुझे लगता है कि ARTICLE 25 ने ये चूंकि अनुमति दे दी इसलिए ये एक्ट लागू रहेंगे। लेकिन इन एक्टों में उस जो जो सब आर्टिकल ए है, सब सेक्शन क्लॉज ए है, क्लॉज ए ने कहीं पर भी ये नहीं कहा कि इस पर हिंदू रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस का इस्तेमाल हो सकता है। उसने कहा रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को रेगुलेट करने के लिए उनके फाइनेंशियल, सोशल और अदर रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं या इकोनॉमिक मैटर्स हैं, उनको रेगुलेट करने के लिए जो लॉज बने हुए हैं वो जीवित रहेंगे, और अगर लॉ बनाए भी जाएंगे तो वो भी वैलिड माने जाएंगे। इंस्टीट्यूशंस के ऊपर इस तरह का कोई फंडामेंटल राइट्स लागू नहीं होगा, यानी कि इंस्टीट्यूशंस को इस तरह के फंडामेंटल राइट्स नहीं होंगे। कौन से इंस्टीट्यूशंस? रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस। उसने नहीं कहा कि हिंदू, हिंदू रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस। हाँ, क्लॉज बी में जरूर कहा कि जो हिंदू रिलीजियस टेम्पल्स हैं, किसी भी प्रकार के, जैन टेम्पल हैं, बुद्ध टेम्पल हैं, सिख टेम्पल हैं, हिंदू टेम्पल हैं, उन टेम्पल्स में किसी को भी अस्पृश्यता के आधार पर या किसी ग्राउंड पर जाने से रोका नहीं जाएगा। That is an good thing, होना भी चाहिए, क्योंकि किसी भी मंदिर में, भगवान के दरबार में किसी को जाने से कैसे रोका जा सकता है, सिर्फ इस आधार पर कि उसकी कास्ट क्या, उसका रिलीजन क्या। लेकिन इसमें उसने हिंदू शब्द इस्तेमाल किया, भाई फिर क्रिश्चियन क्यों नहीं इस्तेमाल किया? जबकि आप उस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली डिबेट को अगर पढ़ेंगे, उस समय का आर्टिकल 19 होता था, ये आर्टिकल 25, उसमें केटी शाह ने लगातार कहा और उन्होंने प्रेशर बनाया कि भाई इसमें केवल हिंदू शब्द नहीं आना चाहिए, इसमें क्रिश्चियन और मुस्लिम भी आना चाहिए, नहीं माना गया। तो वो मैं मानता हूं कि हिंदू मंदिरों में जाने की एंट्री तो अच्छा किया, लेकिन क्रिश्चियन चर्चों में सब जगह जाना और मदरसों में सब जगह जाना और मस्जिदों में सब जगह जाने की अनुमति क्यों नहीं दी गई भाई? तो वो क्या है, कॉन्फिस्केट करके आतंकवाद पैदा करेंगे। और हमारे मंदिरों के हर एक स्थान पर, हर कोने पर किसी को भी जाने से मनाही नहीं की जा सकती, ऐसा आर्टिकल 25 सब आर्टिकल 2 क्लॉज बी में कहा। लेकिन क्लॉज ए ने यह कहा कि जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, वहां हिंदू और मुसलमान नहीं कहा, रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको रेगुलेट करने के लिए जो लॉ स्टेट बनाना चाहता है वो बना सकता है, वो फंडामेंटल राइट्स में कवर नहीं होता। That is a good thing. अब आर्टिकल 31 कैपिटल ए, आर्टिकल 31 कैपिटल ए कहीं से भी, क्योंकि ये सारी कार्रवाई जो चल रही है वो आर्टिकल 31 कैपिटल ए में चल रही है, आर्टिकल 31 कैपिटल ए कहीं से भी ऐसा कोई इंडिकेशन नहीं कर, करता कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को कॉन्फिस्केट कर सकती है या उसका रेगुलेशन अपने हाथ में लिया जा सकता है। आर्टिकल 31 कैपिटल ए ये कहता है कि कोई भी कॉर्पोरेट सेक्टर, कोई भी इंस्टीट्यूट अगर इरेगुलर होता है तो अस्थायी रूप से सरकार को, स्टेट गवर्नमेंट को ये शक्ति होती है कि वो उसको अपने रेगुलेशन में ले ले, अस्थायी रूप से अपने रेगुलेशन में ले ले, उसके फाइनेंशियल, इकोनॉमिक और सोशल एस्पेक्ट को रेगुलेट करे।
तो उसमें रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, जब आपने ARTICLE 25 में पावर दे दी, जब आपने ARTICLE 25 टू 30 में रिलीजियस मैटर्स को सेपरेट और सेल्फ डील करने की पावर दे दी, तो ARTICLE 31 कैपिटल ए जो एक्सेप्शन या सेविंग है फंडामेंटल राइट्स का, उस सेविंग में रिलीजियस इंस्टीट्यूशन कैसे आ जाएंगे? ARTICLE 31 कैपिटल ए की हालांकि कोई चैलेंज करे तो वो अलग बात है, लेकिन उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी बहुत पहले कई बार कई केसेस में आ चुकी है। मिनर्वा मिल के केस में उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी आ चुकी है, बड़े स्तर पर डील हो चुकी है। वामन राव के केस में बड़े स्तर पर बड़ी बेंचों के द्वारा डील हो चुकी है, और I R Coelho के मामले में वो डील हो चुकी है। इसलिए 11 जजों की बेंच जब डिसाइड कर चुकी है ARTICLE 35 capital A is not unconstitutional, that is unconstitutional, लेकिन वो सारे मैटर्स कॉर्पोरेट सेक्टर के थे, वो रिलीजियस मैटर नहीं थे। तो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को कब्जा करने का सरकार को किसने शक्ति दे दी? और जो religious institution, religious endowment act बना दिया आपने, हिंदू रिलीजियस एंडोमेंट एक्ट, इसमें सेकुलरिज्म कहां है? और आपने अगर उसको पैसा ले भी लिया था तो पैसा लेने के बाद मस्जिदों को आपने ट्रांसफर किया, आप चर्चों को ट्रांसफर करना चाहते हैं, आप इस तरह के इंस्टीट्यूशंस को ट्रांसफर करना चाहते हैं जिसमें एक बड़ी तादाद ऐसी है जो इस देश को अपना देश नहीं मानते। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं उसकी बात कर रहा हूं जो बड़ी आबादी है जो इस देश को अपना देश नहीं मानते। तो फिर कैसे इसको माना जाएगा? अब एक बहुत बड़ा विषय रहता है देश में, एक बड़ी आबादी ये कहती है कि मंदिरों के पास इतना पैसा है, उनको इस समय क्यों नहीं निकालना चाहिए, वो पैसा इस समय जनता के लिए खर्च होना चाहिए, उनके पास खजाने भरे पड़े हैं, जनता के लिए खर्च होना चाहिए। इसमें तो कोई बुरी बात नहीं है, लोग डिमांड ठीक करते हैं, लेकिन इसका तरीका क्या हो? इसका तरीका यह हो कि हिंदू मंदिरों का पैसा इकट्ठा करने के बाद उसको मस्जिदों में ट्रांसफर कर दिया जाए, या उसका तरीका यह हो कि हम हॉस्पिटल्स में लगाएं। अब इसकी मैकेनिज्म ऑलरेडी केंद्र सरकार ने बना रखी है। एक केंद्र सरकार ने कंपनीज लॉ एक्ट में एक कानून बनाया, CSR fund, company social responsibility fund, CSR fund. Company की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड के तहत सारी कंपनियों को एक परसेंट, वो मैं परसेंट नहीं बता पा रहा हूं, दो परसेंट है शायद, जो उनकी इनकम है उसका एक परसेंटेज आपको ऐसे एनजीओज को या संस्थाओं को देना पड़ता है जो देश में देश सोशल जो, जो, जो सोशली काम कर रहे हैं, यानी कि चाइल्ड लेबर पर काम कर रहे हैं, वीमेंस एम्पावरमेंट पर काम कर रहे हैं, एग्रीकल्चर पर काम कर रहे हैं, एजुकेशन पर काम कर रहे हैं, मेडिकल साइंस में काम कर रहे हैं। ऐसे इंस्टीट्यूशंस को आपकी इनकम का एक परसेंटेज देना होगा। किसको देंगे ये आप तय करिए।
दोनों के ऑडिट शीट होनी चाहिए, यानी कि कंपनी अपनी ऑडिट शीट में बताएगी किसको दिया और उसने क्या आपको रिपोर्ट दी, और जो एनजीओ लेकर जाएगी वो अपनी रिपोर्ट ऑलरेडी देगी। अगर रिपोर्ट नहीं देगी तो वो एनजीओ को शोकॉज नोटिस दे दिया जाएगा और वो एनजीओ बंद कर दी जाएगी। ये सीएसआर फंड होता है। आज भी केंद्र सरकार ने कोविड नाइनटीन में जब, अ, प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड मांगा, या पीएम केयर्स फंड जिसको कहा गया, पीएम केयर्स फंड में फाइनेंस मिनिस्टर ने क्लैरिफाई किया कि जो कंपनियां इसमें पैसा दे रही हैं वो, वो, अ, कंपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में कवर होंगी, यानी कि सीएसआर फंड में कवर होंगी। जो कंपनियां सीएसआर में एनजीओज को पैसा देती थी वो पैसा अगर वो प्राइम मिनिस्टर केयर्स फंड में देंगी तो वो सीएसआर के तहत आएंगी। लेकिन वो जो सीएम रिलीफ फंड में देंगी तो सीएम रिलीफ फंड में वो सीएसआर में नहीं आएंगी, वो कंपनियों की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो और किसको देना चाहते हैं। लेकिन जो पीएम केयर्स फंड को देंगे वो सीएसआर में आएंगे। क्या हम Hindu religious and charitable endowment act में इस तरह की व्यवस्था नहीं कर सकते कि हर एक मंदिर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो सोशल वेलफेयर, उसकी कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी, वो हॉस्पिटल्स खोलेंगे, वो, वो, आ, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस खोलेंगे, वो रिसर्च इंस्टीट्यूशंस खोलेंगे, वो धर्मशालाएं खोलेंगे, वो, वो खैराती दवाखाने खोलेंगे, वो लोगों के, आ, खाने पीने की व्यवस्था करेंगे, सस्ते रेट में वो भोजनालय खोलेंगे, फ्री के भोजनालय खोलेंगे। ऐसी व्यवस्था की जा सकती है। जब कंपनियां, क्या मंदिर हमारे कंपनियों से भी गए बीते हो गए? क्या कंपनियां को, कंपनियों के पैसे आप नहीं ले सकते? क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि कंपनियों पर आपका जोर नहीं चलता, लेकिन आपका मंदिरों पर जोर चलता है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मंदिरों का पैसा पब्लिक वेलफेयर के लिए खर्च नहीं हो सकता, लेकिन मंदिरों का पैसा पब्लिक वेलफेयर के लिए किस मद में किस तरह से खर्च होगा उसका रेगुलेशन बनाइए। आप सरकार उसका पैसा पूरा ले ले और सरकार उस पैसे को मस्जिदों में माइनॉरिटी के नाम से ट्रांसफर कर दे, माइनॉरिटी वेलफेयर फंड बना दे और माइनॉरिटी वेलफेयर फंड बनाकर उनको दे दे, इसकी तो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी नहीं कहती। और आर्टिकल 31 कैपिटल ए के तहत जो ये सारे काम आप करते हैं उसमें कहीं रिलीजियस इंस्टीट्यूशन तो कवर ही नहीं किए उन्होंने। उन्होंने तो कॉर्पोरेट सेक्टर कवर किया है, उन्होंने एनजीओज कवर किए हैं, लेकिन उन्होंने, और वो भी कवर किए हैं फॉर द रेगुलेशन, ऐसा नहीं कब्जा करके पैसा ले लेंगे, फॉर द रेगुलेशन। जिस दिन ट्रस्ट का रेगुलेशन ठीक हो जाएगा उस दिन वो ट्रस्ट को वापस दे देंगे। तो सीएसआर फंड की तरह आप फंड बना सकते हैं। अब एक बड़ी समस्या है कि छत्तीस हजार मंदिर हैं tamilnadu में और उन्होंने ऑर्डर पास कर दिया, मंदिरों के पास किसी के पास पैसा होगा, किसी के पास नहीं होगा। क्या उन्होंने इसी फंड के तहत कोई ऐसा कानून बनाया है जिसमें यह कहा जाए कि जिन मंदिरों के पास पैसा नहीं, इन मंदिरों का पैसा उन मंदिरों में जाएगा?
क्योंकि मंदिरों पर हमला करना बहुत आसान है। क्यों ऐसा आसान है? क्योंकि एक पुजारी होता है, साफ सुथरे कपड़े पहने होता है, बड़ा सुख संपन्न व्यक्ति दिखता है, बड़ा उसका आभा मंडल खुश रहता है, और खुशी हमें किसी की अच्छी नहीं लगती। ये स्वभाव बना लिया लोगों ने कि खुशी अच्छी नहीं लगती। उसके बाद पैसा हो ना हो, वो जो पुजारी है उसके बाद पैसा हो ना हो, लेकिन वो अगर खुश है तो बहुत गड़बड़ है। वो दुखी रहना चाहिए, हमेशा रोते रहना चाहिए उसको। अगर रोते रहेगा तो वो भगवान का काम कैसे करेगा? रोते रहेगा तो लोग जो उसके दरबार में आते हैं, भगवान के दरबार में आते हैं, उनसे वो बात करता है, उनको वो सोशल पावर कैसे देगा? उनको वो, वो जो है वो एक स्ट्रेंथ कैसे देगा? क्योंकि मंदिरों में लोग निराशावश जाते हैं। हालांकि बड़ी संख्या ऐसी भी है जो मंदिरों में पूजा पाठ करने जाती है। क्यों? क्योंकि एक तुलसीदास जी ने कहा है कि सुख में सम, दुख में समरण सब करें, दुख सुख में करें ना कोई, और जो सुख में सुमरन करे वो तो दुख काहे का होए। तो दुख में सुमिरन करने ज्यादा लोग जाते हैं, सुख में सुमिरन करने थोड़े कम लोग जाते हैं। जो दुख में सुमिरन करने मंदिर गया और वो दुखी है, उस दुखी व्यक्ति को वो पुजारी कैसे खुश कर सकता है, वो कैसे उसको हिम्मत बना सकता है अगर वो खुद ही दुखी रहेगा? इसलिए उसको ये ऐसा मेंटेन करना पड़ता है। अब पुजारी 1 2 3 4 5 10 लोग होंगे, वो 10 लोगों की अपनी सैलरियां, अगर वो नौकरी करते तो उनको सैलरी मिलती कि नहीं मिलती? मंदिरों के मेंटेनेंस का पैसा, मंदिर में मेंटेनेंस के 100 कर्मचारी, 200 कर्मचारी, 500 कर्मचारी, उनका पैसा कौन देगा? मंदिर में जो पुजारी बैठा हुआ है, पुजारी का अपना परिवार है, अगर वो सामान्य तरह से नौकरी करे तो उसको दस बीस पचास हजार रुपये महीने चाहिए कि नहीं चाहिए? क्या उसको इन मंदिरों से पचास हजार रुपये महीने मिलते हैं? जो धर्म की रक्षा करने के लिए, हिंदुस्तान को, हिंदू समाज को एकत्रित करने के लिए, हिंदू समाज को स्टेबल करने के लिए, हिंदू समाज में आत्मविश्वास भरने के लिए उस मंदिर में दिन रात सेवा करता है। आप नौकरी भी करते हैं तो 10 से 6 करते हैं। एक पुजारी जो है सुबह 3 बजे उठता है और 3 बजे उठकर वो मंदिर की सफाई करना शुरू करता है, 4 बजे वो आरती करता है, फिर 8 बजे की आरती होती है, फिर 12 बजे मंदिर में शयन करवाता है, 3 बजे 4 बजे फिर खोलता है, फिर रात के 10-11 बजे तक मंदिर खोलकर बैठता है, और 11 से 3 4 घंटे सोता है, दोपहर में 2 घंटे सोता है, 6 घंटे सोता है, 18 घंटे मंदिर में जॉब करता है। अगर उसको जॉब की दृष्टि से भी देखा जाए तो ऐसा पुजारी हिंदू समाज को उसमें आत्मविश्वास भरने के लिए भगवान की सेवा के नाम से, मैं कहता हूं भगवान अगर नहीं भी हैं तो भगवान की सेवा के नाम से हिंदू समाज को पुनः स्थापित करने के लिए बैठा हुआ है, उसको कुछ सैलरी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए, उसको ओवर टाइम मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। उसके लिए देश में आंदोलन चलाए जाते हैं। क्यों आंदोलन चलाए जाते हैं? क्योंकि अगर इन पुजारियों पर हमला कर दिया जाएगा, मैं पुजारियों की कास्ट की बात नहीं कर रहा हूं, पुजारी किसी भी कास्ट का हो सकता है, क्योंकि भारत में सन्यासियों की, साधुओं की कोई कास्ट नहीं होती।
बाबा रामदेव की कास्ट आपको नहीं पता होगा, अगर जिनको पता भी है तो वो ब्राह्मण नहीं है, वो ब्राह्मण परिवार में उनका जन्म नहीं हुआ। ऐसे हमारे यहाँ 22 लाख से 25 लाख साधु हैं, जिसमें से ब्राह्मणों की आबादी उन साधुओं में 1 से 2 या 3 परसेंट, पांच परसेंट होगी। पचानवे परसेंट अदर कास्ट के हैं जिनकी कोई अपनी कास्टिज्म नहीं है। इसलिए मैं उन पुजारियों की जब बात कर रहा हूं तो ब्राह्मण पुजारी है या कौन सा पुजारी है उसकी बात नहीं, मैं पुजारी की बात कर रहा हूं। मंदिर का पुजारी बैठा हुआ है, उस पुजारी को परिवार भरण पोषण के लिए कुछ काम, उस कुछ सैलरी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? उस पर हमला इसलिए किया जाता है कि वो जब निराश होगा ना, वो जब अप, अपने पद से बच्युत होगा तो इन मंदिरों में लोगों का आना बंद हो जाएगा, इनकी व्यवस्था समाप्त हो जाएगी। और इनकी व्यवस्था अगर समाप्त हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली हिंदुइज्म धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा, क्योंकि हिंदुइज्म को जिंदा रखने का एक बड़ा साधन जो है वो भारत के मंदिर है। और मंदिरों में ये पुजारी हैं, पुजारी कुछ भी करता हो लेकिन मंदिर को साफ सुथरा रखता है, मैनेजमेंट बनाकर रखता है, पंक्ति लगवाता है, प्रसाद बांटता है, पूजा करता है, पूजा करने का वो करता है। दिल्ली में आप चले आइए, एक बड़ी आबादी ऐसी है जो अपने घरों में बनाए हुए मंदिरों के सुबह और शाम पूजा और आरती करने के लिए कुछ लोगों को हायर करती है और पचास पचास हजार रुपए देती है। सिर्फ पचास हजार रुपए, बीस हजार रुपए, वो ट्यूशन टाइप की है कि कोई पांच हजार लेता है, दस हजार लेता है, ऐसे कि आप आइए और हमारे घर में पूजा करिए क्योंकि हमारे पास समय नहीं हम पूजा कर सकें। अब इस मंदिर में बैठा पुजारी जो पूरा परिवार उसका, उसके बच्चे, वो स्वयं, उसके जो दो चार पांच लोग और हैं, उसके बंधु बांधव हैं, वो पूरा परिवार वहां पर काम करता है। क्या वो लाख दो लाख रुपए महीने के सारे मिलकर अधिकारी नहीं है? इसलिए मंदिरों पर हमले होते हैं। इसको सोचकर जरा देखिए, मंदिरों का पैसा डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, सोशल वेलफेयर में लगना चाहिए, लेकिन कैसे? क्या सरकारें उस पर रेगुलेशन बना सकती हैं? क्या ARTICLE 31 कैपिटल ए में ऐसे प्रावधान दिया गया कि सरकार मंदिरों को कब्जा कर ले? क्या ARTICLE 25 sub ARTICLE 2 clause A में ऐसी व्यवस्था की गई है कि कब्जा करके मंदिरों का पैसा ले ले? हमारे देश में हम जानते हैं कि एक बड़ी आबादी मंदिरों के, अगर आप हरिद्वार चले जाएंगे, कानपुर में बिठूर चले जाएंगे, नीमसार चले जाएंगे, या आप बहुत सारे मंदिर ऐसे हैं जिन्होंने स्कूल्स खोल रखे हैं, जिन्होंने मेडिकल फैसिलिटीज़ खोल रखी हैं, जिन्होंने अस्पताल खोल रखे हैं, जिन्होंने खैराती दवाखाने खोल रखे हैं, जिन्होंने धर्मशालाएं खोल रखी हैं। वो नियम आप सब पर लागू कर दीजिए। अगर आपके पास सरप्लस फंड है, सबके ट्रस्टें बनाइए, ट्रस्टों में सबकी सैलरीज बांधिए, उस सैलरी में उस सैलरी में आप चाहें तो उन पुजारियों को चेंज करने की व्यवस्था करिए अगर वो मिसमैनेजमेंट बात है, सब कुछ कर दी करिए, ये देश हित में है।
और वो सब जगह होना चाहिए। मैं ऐसा मान, मानने वाला हूं कि हर एक रिलीजियस प्लेस पर, चाहे वो इलाहाबाद हो, चाहे वो बनारस हो, चाहे वो प्रयाग हो, चाहे वो हरिद्वार हो, चाहे वो ऋषिकेश हो, हर एक ऐसे स्थान पर जो रिलीजियस स्थान है उस पर ऐसी ट्रस्ट होनी चाहिए। और ये जो कुछ पुजारियों के द्वारा या कुछ जो पंडे उस पर बैठे हुए हैं, इनके द्वारा जो मिसमैनेजमेंट फैलाया जा रहा है, लूट खसोट पड़ी हुई है वृंदावन में या कहीं भी, वो सब दूर होनी चाहिए। मैं उसका पक्षधर हूं, लेकिन उसका पैसा मस्जिदों में जाएगा, उसका पैसा चर्चों में जाएगा, उसका पैसा ये जो चर्च लॉबी ने अपने यहाँ एडॉप्शन सेंटर खोल रखे हैं या जो उन्होंने अनाथालय खोल रखे हैं जहां वो अनाथालय में काम कम और कन्वर्ट ज्यादा करते हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशंस में भारत सरकार का पैसा जाएगा, देश का पैसा जाएगा, तो मुझे बड़ा कष्ट है। कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी इसकी चेक होनी चाहिए। और एक और बात है कि आर्टिकल 31 कैपिटल ए या आर्टिकल 25 सब आर्टिकल 2 क्लॉज ए में पावर स्टेट को दे रखी है। भैया कंपनी नेशनल इश्यू है, क्या टेम्पल नेशनल इश्यू नहीं है? क्या भारत सरकार के टेम्पल नेशनल इश्यू नहीं है? और मजे की बात यह है कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस में भारत में अगर रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को पावर दी जाए तो मस्जिद ऊपर से बना दी मीर बाकी ने अयोध्या में, उसके लिए हमको केस लड़ना पड़ता है यहां से वहां तक, सरकार उसको डील नहीं कर सकती, लेकिन जो धन आएगा उसको डील करेगी, उस पैसे को लेगी। मथुरा में मंदिर के ऊपर, भगवान के गर्भगृह के ऊपर, भगवान के जन्म स्थान के ऊपर मस्जिद बना दी, उसको सरकार नहीं डील करेगी, उसके लिए कानून नहीं लाएगी। लेकिन अगर उसमें चढ़ावा आएगा, उसके मैनेजमेंट, उसको पैसा लेने के लिए वहां से लेकर मस्जिदों को देगी। बनारस में अगर बाबा विश्वनाथ के ओरिजिनल स्थान को तोड़कर ज्ञानवापी मस्जिद बना दी जाएगी और बाबा को दूर बैठना पड़ेगा, पुनर्निर्माण हमको मंदिर का करना पड़ेगा, जो सिद्ध स्थान है जहां भगवान शिव, भगवान राम ने भी पूजा की, तो ऐसे स्थान पर आप उस ज्ञानवापी मस्जिद को हटाकर मंदिर की पुनर्स्थापना के लिए कानून नहीं बनाएंगे। आप कानून बनाएंगे तो जो एस्टैब्लिश्ड मंदिर हैं, जहां पर व्यवस्था ठीक चल रही है, जिनकी ट्रस्टें हैं, उन ट्रस्टों के पैसे को सीधा लेकर आप मस्जिदों को दान करेंगे। एक और बात है कि कल जो मैंने विषय उठाया था, कल परसों मैंने जो विषय उठाया था आपका झारखंड का, वो एक आंदोलन के रूप में देश में आ गया है। मैं धन्यवाद देता हूं एबीपी न्यूज, कल रात को उन्होंने उस पूरे विषय पर एक घंटी बजाओ प्रोग्राम चलाया, पूरा फुल शो चलाया, देश में जागरूकता फैलाई। हम ये विषय उठाते हैं इसलिए क्योंकि देश में जन आंदोलन, आर्टिकल 35 कैपिटल ए भी हमने उठाया, केस तो फाइल हुए 2014 में, हमने उसका आंदोलन 2008 में उठाया था। देश में एक जन आंदोलन बना, आम आदमी ने उस पर सोचना शुरू किया, आर्टिकल 35 कैपिटल ए कटघरे में खड़ा हुआ, कटघरे में खड़ा होने के बाद उसको हटाना पड़ा। आर्टिकल 31 कैपिटल ए भी आज कटघरे में खड़ा है, आर्टिकल 25 सब आर्टिकल 2 क्लॉज ए भी आज कटघरे में खड़ा है।
और ये रिलीजियस एंड एंडोमेंट एक्ट, जो हिंदू रिलीजियस एंडोमेंट एक्ट है, क्या ये रिलीजियस एंडोमेंट एक्ट नहीं हो सकते क्या? हिंदू शब्द इसमें से हटाया जाए, सारे रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस, जितनी भी मस्जिदें हैं, जितने भी गुरुद्वारे हैं, जो भी हैं, जो, जो, अ, मदरसे बने हुए हैं, चर्च बने हुए हैं, चर्चों के एडॉप्शन सेंटर बने हुए हैं, रिलीजियस अनाथालय बने हुए हैं, इन सबको आप रिलीजियस एक्ट के तहत नहीं ला सकते। भारत में रिलीजन होगा तो आप जो पालन करते हैं वो करिए, लेकिन रेगुलेशन हमारा होगा, उस पर कभी भी हमको कब्जा करने का अधिकार होगा अगर आपका मिसमैनेजमेंट उसमें होता है। अगर उसमें राष्ट्र की morality, क्योंकि ARTICLE 25 जब शुरू होता है तो subject to the morality and integrity of India, कोई भी रिलीजियस राइट आपको तब तक ही दिया गया है जब तक कि आपको रिलीजियस इंटीग्रिटी है, जब तक आप the morality of India is covered. So I am challenging this act. Wholly I am challenging this act. I am challenging this, this, this activity of the Tamil Nadu government, or any government is doing like this, then I am challenging all these governments. लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, government have to do the work only when the public will come on road, public will endorse them. जब जनता उनको इंडोर्स करती है, जनता उनसे कहना शुरू करती है कि आपने ये गलत किया और आप हमारे मंदिरों पर ऐसा कैसे कर सकते हो, मंदिरों का रेगुलेशन मंदिरों पर खर्च होना चाहिए, अगर रेगुलेशन अगर खर्च होना है तो वो, अ, हिंदुओं पर खर्च होना चाहिए, जिस रिलीजन का पैसा उसी रिलीजन पर खर्च होना चाहिए। ऐसे कुछ नियम बनाने के लिए सरकारों को बाध्य किया जा सकता है और वो करेंगे। और अपने अपने स्थानों पर, tamilnadu में है तो tamilnadu हाई कोर्ट में जा सकते हैं, अगर वो कर्नाटक में होता तो कर्नाटक हाई कोर्ट, सभी अपने अपने हाई कोर्टों में इस पर रिट्स डाल सकते हैं। और केंद्र सरकार से मैं आग्रह करता हूं कि आप पूरे देश के लिए एक रिलीजियस, मैं हिंदू नहीं कह रहा हूं, मुसलमान नहीं कह रहा हूं, religious and charitable endowment act और उसका बोर्ड बनाइए। ये वक्फ बोर्ड, ये सब दुनिया भर के जो उल्टे सीधे बोर्ड बना रखे हैं, इनको सबको खत्म करिए। There must be only one religious endowment act जिसमें सबको एक साथ डील किया जाएगा, चाहे वो हिंदू मंदिर हो, चाहे वो मस्जिदें हो, चाहे वो अनाथालय हो, चाहे वो गौश, वो सॉरी, चाहे वो मस्जिदें हो, चाहे वो चर्च हो, सबको एक साथ डील किया जाएगा, एक नियम के तहत लाया जाएगा। जिस दिन आप ऐसा कर लेंगे तो आप हिंदू समाज को बचाने का कर लेंगे। ये काम ARTICLE 35 कैपिटल ए आजादी के तुरंत बाद बना था और इसको बाद में जोड़ा गया था। कॉन्स्टिट्यूशन, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में ARTICLE 31 कैपिटल ए हमको नहीं मिलता, और ARTICLE 31 कैपिटल ए कहता भी नहीं है कि रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को कवर करें, वो इंस्टीट्यूशंस को कवर करता है, कॉर्पोरेट सेक्टर उसमें आता है, उसमें, आ, मंदिर नहीं आते। मंदिरों के लिए तो ARTICLE 25 से 28 तक का रिलीजियस, आ, वो दिया हुआ है और सेकुलरिज्म का प्रिंसिपल दिया हुआ है, तो कैसे आप अनसेकुलर काम कर सकते हैं? सो आई एम रिक्वेस्टिंग, मुझे लगता है कि ये हम सबकी जिम्मेवारी बनती है कि हम देश को आगाह करें, लोगों के बीच में ये विषय ले जाएं, तभी हम इस पर पार पा सकते हैं। कल फिर दो बजे मिलेंगे एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।